लोकसभा चुनाव में बीजेपी को राजस्थान में तगड़ा झटका लगा है। बीजेपी का क्लीन स्वीप की हैट्रिक लगना तो दूर की बात है, बीजेपी ने आधी सीटें गंवा दी है। राज्य के पाँच विधायकों के लोकसभा सांसद चुने जाने के चलते पाँच विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। जब कांग्रेस के सामने अपने विधायकों की सीट बचाने की चुनौती है, तो वहीं बीजेपी की कोशिश उपचुनाव के ट्रेंड को तोड़ने की है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. अगर पिछले 10 सालों में हुए उपचुनाव की हम बात करें तो कांग्रेस का पलड़ा भारी रहा है। कांग्रेस सत्ता में रही हो या फिर विपक्ष में, उपचुनाव में बाजी मारती रही है। ऐसे में सत्ता की कमान संभाल रहे सीएम भजनलाल के लिए बीजेपी को उपचुनाव जिताने का जिम्मा है। प्रदेश की पाँच विधानसभा सीटें देवली उनियारा, खींवसर चौरासी, झुंझुनू और दौसा खाली हुई है, जिन पर उपचुनाव होने हैं। देवली, झुंझुनू और दौसा सीट कांग्रेस विधायकों के इस्तीफे से खाली हुई है, तो खींवसर सीट विधायक रहे आरएलपी के नेता हनुमान बेनीवाल के सांसद चुने जाने की वजह से खाली हुई है। चौरासी सीट से विधायक रहे भारतीय आदिवासी पार्टी के राजकुमार रोत लोकसभा सांसद बन गए हैं, जिसकी वजह से इस सीट पर भी उपचुनाव होने हैं। अब इन सीटों पर राजस्थान के कुछ दिग्गजों की साख दाव पर लगी है, जहां एक तरफ कांग्रेस के दिग्गज Sachin Pilot हैं तो दूसरी तरफ बीजेपी के दिग्गज Kirodi Lal Meena हैं। इन पांचों ही सीटों में सबसे बड़ी लड़ाई पायलट और Kirodi Lal Meena के बीच है। किरोड़ी ने लोकसभा चुनाव के बीच और नतीजों वाले दिन भी इस्तीफा देने की बात कही थी, लेकिन किरोड़ी अपने दावे पर कायम नहीं रह पाए। इसलिए अब दौसा, झुंझुनू और देवली उनियारा सीट बीजेपी को जिताना किरोड़ी बाबा की नाक का सवाल बन गया है। वहीं इन सीटों पर पायलट की साख भी दाव पर लगी है, क्योंकि इन सीटों पर पायलट का खासा प्रभाव माना जाता है। कांग्रेस को 11 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करवाने के बाद अब पायलट के सामने इन पांच विधानसभा सीटों को जीतना एक बड़ी चुनौती है। ऐसे में अब उनकी सीधी टक्कर Kirodi Lal Meena से होगी। हालांकि बताते चले कि 2014 और 24 के बीच अब तक विधानसभा की 17 सीटों पर उपचुनाव हुए हैं। इनमें से कांग्रेस ने 12 सीटों पर जीत हासिल की है। उपचुनावों के अपने पिछले प्रदर्शन से कांग्रेस उत्साह से भरी हुई है, तो बीजेपी के लिए चिंता का सबक है। ये पांचों सीटें जीतने के लिहाज से बीजेपी के लिए कठिन मानी जाती रही हैं। भले ही ये पांचों सीटें बीजेपी के कब्जे वाली ना हो, लेकिन सत्ता में रहते हुए उपचुनाव ना जीतना उसके लिए एक बड़े झटके से कम नहीं होगा। इसलिए बीजेपी इस बार किसी भी तरह की कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।